दोस्तों, ये जो आप फूल देख रहे हैं ये sadabahar ke fool हैं। देखिए कितने अनगिनत मात्रा में खिले हुए हैं। sadabahar का जो पौधा होता है ये है बहुत हार्डी प्लांट होता है, ये कहीं भी उग जाता है और इसके बीज जहाँ गिरते रहते हैं ये आ, हमेशा उगते रहता है, क्योंकि जो इसके बीज हैं वो कहीं गिरते हैं, कोई भी मिट्टी में कहीं पर को गिरे तो वहाँ से पौधा निकल आता है। तो इसको sadabahar का पौधा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें जो फूल हैं ये हमेशा खिले रहते हैं। और इंडिया में इसकी दो वैरायटी पाई जाती हैं, एक वाइट कलर का देखिए इस इस प्रकार का और एक पिंक कलर का। तो दो वैरायटी जो इंडिया में जो पाई जाती हैं। इसके अलावा इसका एक हाइब्रिड वैरायटी पाई जाती है जो बीज से उगती है, और ये वाली जो देसी वैरायटी है ये कटिंग से भी ग्रो हो जाती है। ये देखिए जो हाइब्रिड वैरायटी होती है ये जो है बीज से ग्रो की जाती है। ये मैंने बीज से ग्रो की थी। इसका पौधा इस प्रकार से होता है। मैंने ये छोटे गमले में लगा रखा है। इसको आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं हाइब्रिड वैरायटी को। तो sadabahar के पौधे की बात करें तो ये कई औषधि गुणों में भी काम आता है। औषधि भी बनती है sadabahar के पौधे की। इससे कई प्रकार की फेस वॉश, फेस मास्क वगैरह कई प्रकार के इसके पौधे का यूज होता है औषधियों में। और ये पौधा बहुत हार्डी प्लांट होता है, ये कैसी भी मिट्टी में ग्रो हो जाता है। आज मैं आप बात करूंगा इसको कैसे पॉट में लगाना है और इससे अनगिनत फूल कैसे ले सकेंगे आप। तो आप वीडियो में बने रहिए और जो वीडियो में नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, जो sadabahar का पौधा है इसके लिए जो मिट्टी चाहिए आपको, अगर आप इसको पॉट में लगा रहे हैं तो इसके लिए जो मिट्टी चाहिए उसमें 50% आप वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद, सड़ी हुई गोबर की खाद डाल सकते हैं, और 50% उसमें मिट्टी होनी चाहिए गार्डन सॉइल। तो इस प्रकार की मिट्टी में आप इसको लगाएंगे तो ये अच्छे से ग्रो होगा और इसमें फ्लावरिंग भी अच्छी होगी। ये देखिए मैंने एक, एक चीज़ में लगा रखा, ये देखिए यू ये जो हम मटेरियल फेंक देते हैं, जैसे ये प्लास्टिक की बोतल थी ये हम फेंक देते हैं, लेकिन ये इस यूज में भी इसको इसमें भी यूज कर सकते हैं। तो इसमें लगा रखा मैंने इसको, ये होगा करीब सात आठ इंच का ये फ्लावर पॉट होगा। अगर आप उससे बड़े पॉट में लगाएंगे तो इसमें और अच्छी फ्लावरिंग आप ले सकते हैं। कई लोगों की क्वेरीज होती है हमारे उसमें जो पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं और पत्तियां इसकी पीली होकर झड़ रही हैं। जैसे इस प्रकार से देखिए, ये जो पत्तियां पीली होकर झड़ने का कारण है, इसका मेन कारण है जो है इसकी ये पुरानी पत्तियां हो जाती हैं वो भी पीली होकर झड़ने लगती हैं। और इसका एक कारण और है, अगर आपकी नई ग्रोथ आ रही है उस वहाँ से भी अगर पत्तियाँ पीली हो रही हैं तो समझ लो इसमें जो खाद दे रही है आपने उसकी कमी है।
और पानी की मात्रा इसमें ज़्यादा है। वैसे तो ये इस पौधे को पानी भी ज़्यादा चाहिए और जो है इसको खाद भी ज़्यादा चाहिए। अगर इसमें खाद अगर अच्छी होगी तो इसमें फ्लावरिंग अच्छी होगी, अगर इसमें खाद नहीं होगी तो इसमें खाली जो आपके देखेंगे पत्तियां ही पत्तियां दिखेंगी आपको, इसमें फूल नहीं दिखेंगे। फूलों के लिए खाद ज़रूरी है। आप इसमें बीच बीच में जो है यूज्ड की हुई चाय पत्ती भी यूज कर सकते हैं और केले के छिलके की जो खाद बनाई जाती है घर पे, केले के छिलके जब सूख जाते हैं तो उसको भी आप इसमें यूज कर सकते हैं खाद के रूप में, जिससे कि इसमें फ्लावरिंग भी अच्छी होगी और आपकी मिट्टी जो है बहुत पोरस बनेगी। मिट्टी इसके लिए ऐसी चाहिए जिसमें पानी रुके ना। अगर इसमें पानी रुक गया तो इसकी पौधा बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। कई लोग कहते हैं कि हमारा पौधा जो है ख़राब हो गया है, तो मेन कारण जो रहता है इसकी जो मिट्टी में जो पानी रुक जाता है उससे पौधा जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसमें मिट्टी ऐसी बनाई है जिसमें पानी रुके ना, जिसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप जो चाय पत्ती यूज्ड की चाय पत्ती होती है, अगर उसको आप बीच बीच में डालते रहेंगे इसमें, क्योंकि हम कई लोग ऐसे होते हैं डेली चाय पीते हैं तो उनकी चाय पत्ती जो है वो आप फेंक देते हैं, उसको अगर आप अपने गमलों में यूज़ करेंगे तो आपकी जो मिट्टी है बहुत पोरस बन जाएगी, जिससे कि उसमें पानी नहीं रुकेगा। अगर आपकी मिट्टी जो है, अगर मिट्टी जो है रेत कम है आपकी मिट्टी में, मतलब कि आपकी मिट्टी पोरस नहीं है, बिल्कुल कीचड़नुमा हो जाती है, तो आप उसमें थोड़ी सी रेता मिला दीजिए। अगर रेता भी नहीं है तो आप उसमें राइस हस्क का आता है, ये धान की भूसी होती है, वो भी मिलाएंगे थोड़ी मात्रा में, दस परसेंट भी कर देंगे तो आपकी जो मिट्टी है वो पौधे के लिए अच्छी हो जाएगी और आपका पौधा उसमें अच्छी ग्रोथ करेगा और उसमें पानी भी नहीं रुकेगा। ये तो हो गए जो ऑर्गेनिक खाद होती है उसका। अगर आप इसमें डीएपी का यूज़ करेंगे, मान लिया आप केमिकल खाद यूज़ कर रहे हैं तो डीएपी का यूज़ करेंगे, डीएपी के छः सात दाने इसमें हर आठ दस दिन में डालते रहेंगे तो पौधा ग्रोथ भी करेगा और इसमें फ्लावरिंग भी अच्छी होगी। इस प्रकार से आप जो है सदाबहार, इसको vinca का प्लांट भी कहते हैं, तो सदाबहार का पौधा जो है हमेशा आपका अच्छी फ्लावरिंग देगा। और इस पौधे से आप बीज भी बना सकते हैं। जैसे ये फूल सूख गया है, कोई फूल सूख गया है, देखते हैं मैं आपको दिखाऊंगा। जैसे ये फूल सूख गया है तो यहाँ पर से जो इसके ये सीड पॉट बन रहा है इसमें से बीज बनना स्टार्ट हो जाएंगे। बीज बनेंगे तो अगर आप उसको निकालोगे नहीं तो खुद ही झड़ के प्लांट जो है तैयार हो जाएंगे आपके। कहीं अगर मिट्टी में गिर गए तो आपके प्लांट तैयार हो जाएंगे, तो आप उनको पॉट में लगा सकते हैं। तो vinca के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइए और आगे शेयर भी ज़रूर करें। धन्यवाद।